Delhi High Court ने सोमवार को कहा कि JNU के पूर्व छात्र Umar Khalid के द्वारा Maharashtra के अमरावती में दिए गए भाषण की भाषा सही नहीं थी, लेकिन ये आतंकी कृत्य नहीं बनता है। कोर्ट ने Delhi हिंसा की साजिश के आरोप में आतंकवाद निरोधक कानून के तहत गिरफ्तार खालिद द्वारा अमरावती में दिए गए भाषण के तथ्यों पर गौर करने के बाद ये टिप्पणी की है। High court खालिद की जमानत याचिका पर सुनवाई कर रही है। High court ने ये टिप्पणी खालिद की जमानत याचिका की सुनवाई के दौरान की है, जिसने इस मामले में निचली अदालत के द्वारा चौबीस मार्च को उसकी जमानत अर्जी खारिज करने के फैसले को चुनौती दी है। Umar Khalid को फरवरी दो हज़ार बीस में दंगा भड़काने की कथित साजिश से संबंधित UAPA कानून के तहत दर्ज मामले में गिरफ्तार किया गया था। मामले की सुनवाई में जस्टिस सिद्धार्थ मृदुल और रजनीश भटनागर की पीठ ने कहा कि अगर Delhi पुलिस का मामला इस बात पर आधारित है कि भाषण कितना आक्रामक था, तो ये अपने आप में एक अपराध नहीं है। इसके साथ ही कोर्ट ने कहा कि खालिद का भाषण आपत्तिजनक था और मानहानि के समान हो सकता है, लेकिन ये एक आतंकी गतिविधि के समान नहीं हो सकता। दिल्ली हाईकोर्ट ने टिप्पणी Umar Khalid की तरफ से वरिष्ठ वकील त्रिदीप पैस की दलील सुनने के बाद की है। कोर्ट Umar Khalid के वकील के द्वारा पेश दलीलों पर सुनवाई कर रही थी, जिसमें Umar Khalid के द्वारा सत्रह फरवरी दो हज़ार बीस को अमरावती में दिए गए भाषण का जिक्र किया गया। वकील ने इस मामले में संरक्षित गवाहों के द्वारा दिए गए बयानों को भी पढ़ा है। मामले की अगली सुनवाई अब चार जुलाई को होगी। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहें वनइंडिया हिंदी के साथ।